आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न दिया है, आंतरिक प्रतिरोध वाली बैटरी एक परिवर्ती प्रतिरोध के साथ जोड़ी जाती है। बैटरी से ली गई धारा किस मान पर प्रतिरोध में ऊष्मा की उत्पत्ति की दर अधिकतम होगी, जबकि यहाँ पे चार ओम जो है आंतरिक प्रतिरोध है और 24 वोल्ट की बैटरी है और परिवर्ती प्रतिरोध के साथ में जोड़ी जाती है। तो बैटरी से ली गई धारा पर हमें किस मान में प्रतिरोध में ऊष्मा की उत्पत्ति की दर अधिक होगी, इसको ज्ञात करना है। तो आइए हम लोग इस प्रश्न को यहाँ पे हल करते हैं और इसके मान को ज्ञात करते हैं। तो देखिए हमें बैटरी का जो विद्युत वाहक बल है ई हमें दे दिया गया है 24 वोल्ट और बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल आर का मान दिया गया है चार ओम है। और हमें यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो बैटरी से ली गई धारा होगी, ठीक है, किस मान पर प्रतिरोध में ऊष्मोत्पत्ति की दर अधिकतम होगी। तो देखो अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो अधिकतम ऊर्जा प्रमेय यानी कि मैक्सिमम पावर थ्योरम से अगर हम लोग देखें तो जो शक्ति निर्गत होगी वो प्रतिरोध में क्या हो जाएगा, शक्ति जो हमारे पास आउटपुट के रूप में प्राप्त होगी, ठीक है, आउटपुट के रूप में जो प्राप्त होगी वही क्या हो जाएगी, उत्पन्न ऊष्मा की दर होगी, ठीक है, धारा के मान में उत्पन्न ऊष्मा होगी किसमें, प्रतिरोध में, यानी कि ये हमारे पास उत्पन्न ऊष्मा एच के बराबर हो जाएगी, जिसके वजह से हमारे पास यहाँ पे यह तभी संभव है जब प्रतिरोध आर, जो बाहरी प्रतिरोध हमने लगाया, ठीक है, वह आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल आर के बराबर हो, यानी कि चार ओम के बराबर हो, किसके द्वारा, मैक्सिमम पावर थ्योरम के द्वारा, ठीक है। तो यदि हमारे पास धारा का मान मान लेते हैं कि आई है, तब हमारे पास यहाँ पे धारा आई बराबर हो जाएगा विद्युत वाहक बल ई बटे बाहरी प्रतिरोध आर धन सेल का आंतरिक प्रतिरोध, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे हो जाएगा 24 वोल्ट का बैटरी है और हमारे पास 4 ओम का यहाँ पे प्रतिरोध था, आंतरिक प्रतिरोध, और वह किसके बराबर होना चाहिए, आंतरिक प्रतिरोध के, इसलिए ये भी चार और चार हो जाएगा हमारे पास। अब हम लोग इसको हल करेंगे तो देखो ये हो जाएगा चौबीस बटे आठ, तो ये आठ से एक बार में और आठ से तीन बार में, अर्थात धारा का मान जो है तीन एम्पियर होगा, तभी जो है प्रतिरोध में हमारे जो उत्पन्न ऊष्मा की दर होगी वह अधिकतम होगी। तो ये रहा हमारे प्रश्न का उत्तर जो कि हमसे पूछा गया था। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।